हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ smita और मैं आज बनाने वाली हूँ pyaj bhaji ke pakode, जो कि खाने में बहुत ही टेस्टी होता है और ये झटपट बनकर तैयार हो जाता है। तो चलिए देख लेते हैं कि pyajbhajikepakode कैसे बनाए जाते हैं। pyajbhajikepakode बनाने के लिए मैंने यहाँ पर थोड़ा सा बेसन लिया है। आप बेसन कम या ज़्यादा ले सकते हैं, मैंने थोड़ा सा ही लिया है। और थोड़ा सा मैंने हरी धनिया की पत्ती और एक मैंने हरी मिर्च ली है। तो चलिए सभी को बेसन में अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और देखिए मैं pyaj bhaji को बेसन में ऐड कर रही हूँ। इसी तरह से हम सभी भाजी को बेसन में डाल देंगे। अब मैं इसमें हरी धनिया की पत्ती और एक हरा मिर्च इसमें ऐड कर दूंगी। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो थोड़ा सा हम इसमें हल्दी पाउडर डाल देंगे। स्वाद अनुसार हम इसमें नमक डाल देंगे और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर। हमने एक मिर्ची इसमें ऐड किया हुआ है, इसलिए हम इसमें लाल मिर्च थोड़ा सा कम डाल रहे हैं और थोड़ा सा धनिया पाउडर। और देखिए मैंने इसमें सभी मसाले ऐड कर दिए हैं। अब हमें इसमें और मसाले ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। अब हम क्या करेंगे, इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करेंगे और इसको अच्छे से घोल लेंगे। पानी हमें एक साथ ऐड नहीं करना है, थोड़ा-थोड़ा करके ही ऐड करना है।
और इस तरह से हम सभी को अच्छे से हाथों की मदद से मिक्स कर लेंगे। चम्मच से ये अच्छे से मिक्स नहीं होगा, इसलिए हम इसे हाथों की मदद से मिक्स कर रहे हैं। और देखिए हमने इसमें थोड़ा सा और पानी डाल दिया है। अब हम इसमें और ज़्यादा पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, बस थोड़ा सा ही पानी ऐड करेंगे। तो चलिए अब हम इसमें थोड़ा सा और पानी ऐड कर देते हैं। और देखिए हमने इसमें थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया है और ये pakode बनाने लायक हो गया है। तो चलिए pakode बनाना स्टार्ट करते हैं। और देखिए pakode बनाने के लिए मैंने यहाँ पर कढ़ाई में ऑयल रख दिया है गर्म होने के लिए। अब हम ऑयल को अच्छे से गर्म होने देंगे, उसके बाद ही pakode बनाना स्टार्ट करेंगे। pakode हम मीडियम फ्लेम में ही बनाएंगे, नहीं तो pakode ऊपर से जल जाएगा और अंदर से कच्चा रह जाएगा। ऑयल हमारा अच्छे से गर्म हो गया है, तो चलिए pakode तलना स्टार्ट करते हैं। और देखिए मैं किस तरह से pakode बना रही हूँ, आपको भी ऐसे ही बनाना है। देख सकते हैं आप। और मैंने गैस की फ्लेम को मीडियम में रखा है ताकि pakode जले ना।
आप pyaj bhaji ke pakode बनाने के लिए बेसन की जगह चना दाल को पीस के भी इसका पकौड़ा बना सकते हैं, वो भी बहुत ही टेस्टी लगता है। और देखिए हमने सभी pakode को ऑयल में डाल दिया है और देखिए हम इसको पलट रहे हैं ताकि ये सभी तरफ से अच्छे से सिक जाए। और इसी तरह से हम इसे पलटते हुए सिकने देंगे। और देखिए हल्का सा सिक चुका है। अब हम इसे थोड़ा सा और सिकने देंगे। अब मैं इसे एक बार फिर से पलट लूँगी ताकि सभी तरफ से और अच्छे से सिक जाए। और देखिए pakode अच्छे से सिक चुका है। अब हम इसे प्लेट में निकाल लेंगे। हम इसे थोड़ा-थोड़ा करके निकाल लेंगे इसी तरह से। और बाकी बचे हुए pakode को भी हम निकाल लेंगे। और बाकी बचे हुए pakode को भी हम इसी तरह से बना लेंगे। तो देखिए हमने सभी pakode को निकाल लिया है ऑयल से। अब हम बाकी बचे हुए जो pakode हैं उसको भी इसी तरह से तल लेंगे। और देखिए मैं बाकी बचे हुए pakode हैं उसको भी इसी तरह से तल रही हूँ, देख सकते हैं आप। हमें pakode बनाते टाइम pakode को चम्मच से बिल्कुल भी नहीं चलाना है, नहीं तो pakode टूट जाएंगे। जब ये हल्का सा फ्राई हो जाए उसके बाद ही हमें चम्मच से इसे पलटना है।
और देखिए लगभग सभी pakode बन चुके हैं। अब हम इसे थोड़ा सा फ्राई होने देंगे, उसके बाद हम इसे चम्मच से पलट देंगे ताकि सभी तरफ अच्छे से फ्राई हो जाए। और देखिए मैं pakode को पलट रही हूँ ताकि ये सभी तरफ से अच्छे से सिक जाए। अब हम इसे अच्छे से सिकने देंगे, उसके बाद हम इसे दूसरे प्लेट में निकाल लेंगे। और देखिए pakode बहुत ही अच्छे से सिक चुका है। अब हम इसे थोड़ा-थोड़ा करके निकाल लेंगे। और देखिए लगभग सभी pakode को हमने निकाल लिया है कढ़ाई से। और देखिए pakode हमारा बनकर तैयार है। मैं आपको इसे तोड़ के दिखाती हूँ कितना क्रिस्पी है। तो देख सकते हैं आप कितना क्रिस्पी बनकर तैयार हुआ है pakode. आप भी घर पर इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी लगता है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें ताकि मेरी आने वाली अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.